कि ये मदरसे वाले आलिम फाजिल की डिग्रियाँ बेचने के नाम पे जो युवा पीढ़ी को गुमराह कर रहे थे, वो धंधा बंद हो गया। बच्चे ये भविष्य मान करके अपना बचपन खराब नहीं करेंगे कि हम आलिम फाजिल बन के कुछ बहुत बड़ी तालीम हासिल कर लेंगे। अब नए सिरे से कानून यूपी सरकार को बनाना होगा, क्योंकि ये कानून तो अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया गया है। अब जो है, जब कानून का अमेंडमेंट लिखा जाएगा और उत्तर प्रदेश की विधानसभा में वो कानून का अमेंडमेंट लाया जाएगा, मुझे पूरा विश्वास है कि उत्तर प्रदेश की yogi adityanath जी की जो सरकार है, वो हिंदू बच्चों को दीनी तालीम लेने के मामले पर सख्त प्रतिबंध लगाएगी। इसका जो पैरा चौहत्तर, पैरा छिहत्तर, पैरा छिहत्तर में Pramati education society and others versus union of India वाले फैसले का जिक्र माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने किया है। यहाँ पर जब प्रमति मामले का जिक्र किया है तो हम लोगों की अपेक्षा ये थी कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय लार्जर बेंच को केस ट्रांसफर करेंगे। जब पहले एक संविधान पीठ ने इस मामले में जो फैसला दिया था, उसमें उन्होंने कहा था कि माइनॉरिटी स्कूल्स पर आरटीई लागू नहीं होगा और वहाँ केवल स्कूल्स तक की बात थी। हाउएवर, ये जो फैसला है ये मदरसे पे है, madarsa आरटीई से एग्जम्प्टेड है, लेकिन मदरसों में पढ़ने वाले बच्चों के संवैधानिक अधिकार पर सर्वोच्च न्यायालय अभी तक जो फैसले की जो प्राइमरी रीडिंग हमने की है उस पर वो मौन रह गया है। ये बड़ा डिसहार्टनिंग है कि आप माइनॉरिटीज़ के मुसलमानों के madarsa चलाने के अधिकार को सुरक्षित करने के लिए तो बहुत लंबा फैसला दिए हैं, पर बच्चों के शिक्षा का अधिकार पाने के मामले में ये जो मौन है ये सालता है, ये तकलीफ देता है। दूसरी बात जो है वो ये है कि हमारी बड़ी लड़ाई इस बात की थी कि मदरसों में सरकार की फंडिंग से हिंदू बच्चों को इस्लामिक दीनी तालीम नहीं दी जानी चाहिए। हम संविधान के अनुच्छेद अट्ठाईस तीन के प्रिवलेंस की बात यहाँ पे करते थे, उसको माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने स्वीकार किया है। हम उनके बहुत बहुत आभारी हैं। उन्होंने बड़े स्पेसिफिकली पैरा 86 में इस बात का जिक्र करके इसको स्थापित कर दिया है। पैरा 90 में, 90 बी में इस फैसले में माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने यूजीसी के एक्ट को प्रिवलेंट किया है आ, madarsa बोर्ड एक्ट पे। बड़ी ही तसल्ली की बात है कि ये मदरसे वाले आलिम फाजिल की डिग्रियाँ बेचने के नाम पे जो युवा पीढ़ी को गुमराह कर रहे थे, वो धंधा बंद हो गया। तो सर्वोच्च न्यायालय ने ये कह दिया है कि आलिम फाजिल बनाने का काम जो है ये इन कठपुल्लों का नहीं है और ये बंद कर दिया है। इस बात की मुझे आत्मिक प्रसन्नता है क्योंकि बच्चे ये भविष्य मान करके अपना बचपन खराब नहीं करेंगे कि हम आलिम फाजिल बन के कुछ बहुत बड़ी तालीम हासिल कर लेंगे। वो कोर्ट ने मना कर दिया है कि ऐसी कोई पढ़ाई कराना madarsa बोर्ड के अधिकार क्षेत्र में नहीं है।
कोर्ट ने अपने कंक्लूजन में ये बात भी बड़ी स्पष्टता से कही है कि राइट टू एजुकेशन एक्ट जो आर्टिकल 21 ए भारत के संविधान के द्वारा दिया गया है बच्चों को, उसकी समानता के साथ ही रिलीजियस एजुकेशन दी जाएगी। अब ये सरकार का काम है कि सरकार ये सुनिश्चित करे कि बच्चे स्कूल कैसे जाएंगे, बच्चे स्कूल जाएं, बच्चे स्कूल में चार घंटा पढ़ाई करें, उसके बाद वो दीनी तालीम कहीं कैसे भी लें, लेकिन बच्चों का स्कूल जाना तय करना सरकार का काम है। फैसला है सुप्रीम कोर्ट का। इस सुप्रीम कोर्ट के फैसले ने madarsa बोर्ड की जो आलिम फाजिल का धंधा था वो बंद कर दिया है। अब नए सिरे से कानून यूपी सरकार को बनाना होगा, क्योंकि ये कानून तो अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया गया है और अनकॉन्स्टिट्यूशनल जितना भाग डिक्लेयर किया गया है उसको हटाने के लिए कानून में अमेंडमेंट करना होगा। तो अब जो है जब कानून का अमेंडमेंट लिखा जाएगा और उत्तर प्रदेश की विधानसभा में वो कानून का अमेंडमेंट लाया जाएगा, तो मुझे पूरा विश्वास है कि उत्तर प्रदेश की yogi adityanath जी की जो सरकार है वो हिंदू बच्चों को दीनी तालीम लेने के मामले पर सख्त प्रतिबंध लगाएगी। मुझे पूरा विश्वास है कि बच्चों को फंडामेंटल एजुकेशन मिले, बच्चों का शिक्षा का अधिकार सुनिश्चित रहे, इस अमेंडमेंट में अभी सुनिश्चित किया जाएगा।